दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ क्लेम your रुपये फोर्टी टू फोर हंड्रेड, मतलब कि चालीस से लेकर के चार सौ रुपये तक का आप यहाँ पर क्लेम कर सकते हैं। अब दोस्तों ये पैसा आपको कैसे मिलेगा, मैंने कैशबैक भी अर्न किया है, मैं आप सबको दिखाता हूँ। आपको ले चलता हूँ अपने बैंक वाले सेक्शन में और दिखाता हूँ कि मैंने कितना कैशबैक कमाया है। दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं रुपये फोर्टी सेवन, मतलब कि सैंतालीस रुपये मैंने कैशबैक अर्न किया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको कैशबैक अर्न करना है। अगर आप वीडियो को पूरा देखते हैं तो आप भी कैशबैक पा सकते हैं। अगर आपको कैशबैक अर्न करना है तो वीडियो को फुल वॉच जरूर कीजिएगा। और दोस्तों मैं आप सबको यहाँ पर प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि कैसे मैंने कैशबैक अर्न किया था। दोस्तों जो ऑप्शन मैंने अभी पहले वीडियो की शुरुआत में दिखाया है, बहुत लोगों को यहाँ होम स्क्रीन पर ही दिख रहा होगा। मैंने अपना जो कैशबैक है उसको अर्न कर लिया, इसलिए यहाँ से हटा दिया गया है। तो अगर आपके होम स्क्रीन पर कैशबैक नहीं आ रहा है तो आप ऑफर्स वाले ऑप्शन में जाइएगा। यहाँ पर आपको बहुत सारा ऑफर दिखेगा, आप ऊपर नीचे करके देख सकते हैं, आपको जो भी ऑफर मिला होगा आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा welcome offer का। तो welcome offer में आपको करना क्या है, आप चालीस रुपये से लेकर के चार सौ रुपये तक का कैशबैक कमा सकते हैं। और यहाँ पर देख सकते हैं मे-, मेरा जो चार ऑप्शन है वो सभी पर ग्रीन टिक लग चुका है, मतलब मैंने जो क्राइटेरिया है उसको कंप्लीट कर लिया है और मुझे कैशबैक भी मिल चुका है फोर्टी सेवन रुपीज़। तो दोस्तों आपको कैसे करना है, how to earn complete all four payments in any order. दोस्तों देख सकते हैं आपको करना क्या है, सिंपल सा पहला जो है क्राइटेरिया रिचार्ज मोबाइल, मतलब आपको मोबाइल रिचार्ज करना है। दोस्तों जो चारों क्राइटेरिया है, चार ऑप्शन दिख रहे हैं, उसमें मिनिमम स्पेंड पचास रुपये का है, मतलब अगर आप पचास रुपये या उससे ज़्यादा का स्पेंड करेंगे तभी आपको ये कैशबैक मिलेगा। उससे कम का रिचार्ज करेंगे या फिर किसी को पे करेंगे या फिर किसी के बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे तो आपको पैसा नहीं मिलेगा। तो आपको करना क्या है, सिंपल सा, सबसे पहले तो आपको रिचार्ज कर लेना है। अगर आप पचास रुपये का रिचार्ज करेंगे तो पहला वाला जो रिचार्ज वाला ऑप्शन है उस पर ग्रीन टिक लग जाएगा। और दोस्तों दूसरा जो दिख रहा है आपको scan and pay any merchant, आपको एक मर्चेंट क्यूआर कोड पर पेमेंट करना है। दोस्तों आपको मर्चेंट क्यूआर कोड कहाँ पर मिलेगा, जो भी आपके आसपास दुकानें होंगी वहाँ पर क्यूआर कोड जो होता है वो मर्चेंट क्यूआर कोड होता है, आपको वहाँ पर जा कर के पेमेंट कर देना है। जो भी बिजनेस अकाउंट बनाते हैं उनको मर्चेंट क्यूआर कोड मिलता है। अब दोस्तों तीसरा जो दिख रहा है आपको पे एनी फ़ोन नंबर, आपको अपने कॉन्टैक्ट में या फिर किसी नए यूजर को उसका मोबाइल नंबर यूज करके पेमेंट करना है, वो भी पचास रुपये। और दोस्तों जो सबसे अंतिम में दिख रहा है do a bank transfer, आपको किसी का bank account number IFSC code का यूज करके पेमेंट करना है, पैसा ट्रांसफ़र करना है। जब आप ये चारों क्राइटेरिया कंप्लीट कर लेंगे तो आपको एक स्क्रैच कार्ड मिलेगा। स्क्रैच कार्ड दोस्तों जब आपको मिलेगा तब आपको स्क्रैच करने पर पता चल जाएगा कि आप कितना कैशबैक अर्न करेंगे। चालीस रुपये से कम नहीं मिलेगा और चार सौ रुपये से ज़्यादा नहीं मिलेगा। इसी के बीच में आपको मिल सकता है इकतालीस रुपये, पैंतालीस रुपये, साठ रुपये, सौ रुपये, दो सौ, तीन सौ, इस तरीके से आपको कैशबैक मिलेगा। और दोस्तों देख सकते हैं एंड इन एट डेज। अगर आपके पास भी इस तरीके का ऑफर आया है तो ये दिसंबर तक ही अवेलेबल रहेगा, दिसंबर के बाद इसको हटा दिया जाएगा। और दोस्तों अगर आपको भी इस तरीके का ऑफर मिला है तो आप जा कर के अपना कैशबैक अर्न कर लीजिए। और अगर आपको कैशबैक अर्न करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप मुझे instagram पर मैसेज कीजिएगा, मैं आपको वहां पर और भी अच्छे से बता दूंगा कि कैसे आपको कैशबैक अर्न करना है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो और ऐसी वीडियो देखना आप पसंद करते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा ताकि चैनल से जुड़ी कोई भी अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों इसी के साथ मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।